कि रहना आप इसको मैं से उठाऊंगा तो यहां तक चलीगी है लो गाइज वेलकम बैक टूंदर वीडियो आज की वीडियो में आपको टाटा नेक्साउन की उच हीडन फीचर्स के बारें बताने वाला हूं जो हर एक न्यू बायर गाड़ी लेने से पहले देखता है और जो आपको बता देता हूं उसके बाद इसको यूज कैसे करते हैं मैं वह आपको बताऊंगा ओके इसका मतलब यह है जैसे अगर आप गाड़ी में आपके बच्चे बैठे वे हैं और आप गाड़ी लॉक करके नहीं जा सकते लेकिन आपको चाबी निकालना है क्या बच्चे ग जो गाना भजा सकतो ब्लूटोट से कनेक्ट करके वो सब आपके इच्चा इतना भी जा सकतो बिना चाबी के ये घंटा तक बिना चाबी के चलता रहेगा फर्स फीचर ये था इसका वन आर मोड इसकेड़ जो इसमें मिलता है यह हैं ड्रायवर डॉर बस आपको इसको बंद क आपको इतना दूर जाने कि यह जरुआ थी मैं ऐसे को भान करऊंगा वहा की दोर लॉचाएंगा अब यहीं से इसको खोलूँ गाता तो वापस यह ओपन हो जाए अब यहीं से इसको बंद करूँ गो ति चारो बंद हो जाये नेच्च के 1 पीछे जो इसका आता है, गर आपको इस इस अंदर गाडी के बैठें बैठें, आपको इसका ORVM बंद करना है. आपको को निहां करना, यह जो बतन दीख रहा है, इसको नीचे प्रेस करना हैं, बस इसको नीचे एसे करना recuerden चुका है। यह मिर अपने आप खुल चुका है जाएस मैं आपको पहली बता दू जो चीज मैं बता रहो और कॉमन फीचर भी साथ में बता रहा हूं क्योंकि बहुत सारे न्यू बायर्स भी ए वीडियो देखते हैं जो पैसेंजर वीडियो बार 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 ये उपन कर दे रहा है मतलब वह बार बार इससे छेड़ रहा है तो आपको कुछ नहीं करना पास ड्राइवर सीट साथ ये बटन दबा देना है जैसी इसकी लाइट बंद हो जाएगी आप कोई भी आप सीट से विंडो को आप एक्सेस नहीं कर सकते हैं उपर नीचे कुछ भी कर लीजे ये बंद नहीं होगा ये उपर नहीं होगा ये एक अच्छा फीचार है कि कोई बच्चे लोग पीछे कांच के साथ छेड़कानी नहीं कर पाएंगे ये अच्छा चीज है बस जो विंडो से बस आप यहीं सवय एक्सेस कर सकते हो ड्राइवर साइट से ही एक और add-on चीज में आपको पताने हो ला हूँ ये चीज खासकर एक new बारे का first car owner के लिए है जैसे आप देख सकते हैं इसमें 6 gear की गाड़ी है लेकिन इसमें एक reverse gear अगर आपको लगाना है तो simply देखिए आप reverse डालेंगे तो नहीं लगेगा गाड़ी में देखना reverse के लिए जा ही नी रहा पीछे आपको एक चीज करनी पड़ेगी यहां पर इसको उठाना पड़ेगा एक बगकल को तभी यह रिवर्स डलेगा अभी देखिए यहां तक जा रहा है देखिए अभी पूरा अब बस इसको उठा के ताल लोगे तभी दूर तक जाए मतलब यह default on रहेगा यह auto mode है और यह off रहेगा यह on or off का तो आप जानते ही auto mode का मैं meaning बताता हूं आपको आप जैसे देख सकते है अभी auto mode में चला गया है आप जब भी गाड़ी का gate खुलेंगे तो देना यह अपने आप light चालो हो जाएगी अभी मैं gate खोलता हूं देखना अब यहां से gate खोलूंगा मैं यह light अपने चालो हो चुकिए देखिए gate खुला हुआ है अब जैसे gate को बंद करूंगा विदिन कुछ second ही अपना बंद हो जाएगा gate बंद हो चुक है अब देखना light अपने धीरे धीरे बंद हो जाएगी यह इसका auto mode का feature है अगर आप अपनी Nexon की DRL बंद करना चाहते हो उसका भी एक feature मिलता है अभी आप देख सकते हैं DRL का निशान यह है ठीक अभी मैं आपको बाहर जाके दिखाता हूं DRL चालू मैं आपको बाहर जाके दिखा दिया हो गाड़िये की DRL चालू पड़िये आपको कुछ नहीं करना भी देखना हो निशान हट जाएगा यह जो दिख रहा है इसको दो बार उपर नीचे करना है देखना भी हो आप उसमें भी ध्यान देते रहना उसमें भी अब इसको दो ब यह देख सकते हैं आपके DRL बंद हो चुक है अगर आपको फिर से इसको चालू करना सेम प्रसेस करना भी देखे हमाँ पर निशान नहीं आ रहा है दो बार इसको उपर नीचे करना है यह देखे निशान आ चुक है वापस हमें भार जाके दिखा देते हो गाइस इसके और क और आपको बूट एकसेस करना है पीछे से तो आपको बस इसको दबाना है इसका बूट खुल जाएगा गाड़ी का बूट खुल जाएगा देखे दर निशान भी पढ़ा हूँ पढ़ा है तो इसके मैं आपको M.I.D. की फीचर एक्स्प्लेइन करता हूँ यह देख सकते ह Puesまだ आपको जाना है कि कि यहाँ पर आप देख सकते हैं वीडियो सेटप में जाना है कि यहाँ तो इसमें एक और फीचर आता है जो आप पीछे की सीट देख रहे हैं ये पूरी अधर से मुड़ जाएगी तो क्या यह पूरा फ्लैट बेंच सीट हो जाएगा अब देखते रहें आप इसको मैं से उठाऊंगा तो यहां तक चलेगी और पीछे की दोनों सीट उठाके आप पूरा नीचे तक कर सकते हैं तो क्या आपके जो पूरा बूट स्पेस रहेगा फ्लैट रहेगा एक चीज यह बहुत अच्छी दी गए टाटा नेक्सॉन में अब इसको वापस लगाने बहुत ईजी आप इसको बस प्रेस कर दो यह अंदर बुच जाएगी कोई दिक्कत न यहां पर आपको एक लैंप मिलता है बूट लैंप देख सकते हैं बढ़ते हैं इसी की की तरफ इसकी में आप देख सकते हैं यह लोक अर अनलोक का सिंपल्स कॉमन फीचर आप जानते ही हैं यह बीच में दो-तिन काम करता हैं बीच ओला बटन एक तो है इसकी लाइट कर सकते हैं और अगर समझ लीजिए वो दिन का टाइम हुआ है तब आप क्या करोगे दिन का टाइम हुआ तो आपको कुछ नहीं करना है यह लौक और अनलॉक के बटन को एक साथ प्रेस करना है गाड़ी बीप साउंड करेगी ओके मैं अभी नहीं करके दिखा रहा हूं क्यों आप चाहिए तो वीडियो फास्ट परवड कर सकते हैं या मैं फास्ट वावड वीडियो कर दूंगा देख सकते हैं गाड़ी अपने आप अनलॉक हो चुकी है और इसका एक और फीचर यह है अगर आपकी गाड़ी का गेट खुला हुआ पड़ा है और आप अपनी गाड़ अगर आपको वीडियो में कुछ भी इंफॉर्मेटिव लगा या आपको कुछ भी काम काया इस वीडियो में तो प्लीज मेरे चैनल को सब्स्राइब कर लेना थैंक यू फूर वचिंग बाई